Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, बच्चों के all project, cap, blanket, girls sweater, girls top आदि में बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का बैक साइड। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमने स्टार्टिंग में दो बेस रो बना के कंप्लीट करनी है। दो बेस रो बनने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद स्टार्टिंग में हमने दो बेस रो बुन के कंप्लीट कर लेनी है। ये दो बेस रो हमारी रिपीट नहीं होंगी। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से फर्स्ट बेस रो पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे। अब नेक्स्ट देखिए, सेम प्रोसेस रिपीट होगा, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे। अब लास्ट में देखिए, लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड बेस रो। अब सेकंड बेस रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फ़र्स्ट रो। अब फ्रंट साइड से पैटर्न की फ़र्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे। ये देखिए पहला फंदा छोड़ के देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। तो देखिए एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। अब फ्रंट साइड से हमारी फ़र्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस आगे रिपीट करना है। तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर लास्ट में हम एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फ़र्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए पैटर्न की सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच। रॉन्ग साइड से जो फंदे हमारे उल्टे होंगे उनको हम उल्टा बुनेंगे और जो फंदे सीधे होंगे उनको सीधा बुनेंगे। लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए जो फंदे हमारे उल्टे थे उनको हमने उल्टा बुना, जो फंदे सीधे थे उनको हमने सीधा बुना। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। एक फंदा उल्टा बुनने के बाद धागा पीछे कर लेना है। अब देखिए जो नेक्स्ट हमारे दो उल्टे फंदे हैं इनको आगे करेंगे और जो तीसरे नंबर का फंदा है सीधा वाला इसकी चेन में आएंगे नीचे ऐसे।
तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे और फोर्थ होल में हमने सिलाई डालनी है ऐसे, और एक मीडियम लूज फंदा बना लेना है। ये देखिए इस तरीके का एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए दो उल्टे फंदे बुन लेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए इसी होल में फिर एक बार और सिलाई डालेंगे, जहाँ से हमने एक पहले एक्स्ट्रा फंदा बनाया है उसी होल में हमने देखिए इस तरीके से सिलाई डालनी है और एक और मीडियम लूज फंदा बना लेना है। ये देखिए अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुना। अब नेक्स्ट हमारा पैटर्न आएगा, तो धागा पीछे करेंगे। अब देखिए इन दो फंदों को आगे करेंगे और जो तीसरे नंबर का फंदा है इसकी चेन में आएंगे। देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल छोड़ेंगे, थर्ड होल छोड़ेंगे और फोर्थ होल में ऐसे सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके से। देखिए फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए उसी होल में हम सिलाई डालेंगे, एक और मीडियम लूज फंदा बनाएंगे। जिस होल से हमने पहले एक मीडियम लूज फंदा बनाया था उसी होल में सिलाई डालनी है और एक और मीडियम लूज फंदा बना लेना है इस तरीके से। देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से ही हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। थर्ड रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है और अपनी थर्ड रो कंप्लीट कर लेनी है। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट देखिए ये जो एक्स्ट्रा फंदा है और जो बुना हुआ फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो देखिए इस तरीके से सिलाई डालेंगे, दो का एक करना है, धागा पीछे ही रहेगा, दो का एक कर लेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा, दो का एक कर लेना है। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आएगा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा आएगा। ये देखिए फ्रंट साइड से जो फंदा सीधा है ये बैक साइड से उल्टा आएगा, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा। अब देखिए जो ये नेक्स्ट फंदा है इसको देखिए ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे और इस तरीके से पलटाएंगे। ये देखिए अब एक्स्ट्रा फंदा और ये फंदा इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे।
दो का एक कर लेना है। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आएगा। फिर देखिए एक्स्ट्रा फंदा और बुना हुआ फंदा दोनों को एक साथ बुनेंगे तो देखिए इस तरीके से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, फिर नेक्स्ट फंदा हम ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे, इस तरीके से पलटा के लेफ्ट नीडल में रखेंगे। फिर दो दो का एक करेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा और बुना हुआ फंदा दोनों को एक साथ बुनना है। फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हम पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। स्टार्टिंग की दो बेस रो हमारी रिपीट नहीं होंगी। अब यहाँ पे हमने पैटर्न की फर्स्ट रो से पैटर्न को रिपीट करना है। तो देखिए एक रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, ये देखिए एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा उल्टा और ये वाला फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। रॉन्ग साइड से जो सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। फ्रंट साइड से जो सेवन्थ रो आएगी उसको हम पैटर्न की थर्ड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से देखिए जो हमारी एट्थ रो आएगी उसको हम पैटर्न की फोर्थ रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.